आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel the concept a path for success में। इस video lecture में हम डिस्कस करेंगे Himachal Pradesh जीके के Previous Year Questions के बारे में। ये एचपी जीके सीरीज़ का पार्ट नंबर फोर्थ है, जो कि आपके अपकमिंग सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट है। शुरू करते हैं important and interesting video lecture. पहला प्रश्न है आपके पास, Himachal Pradesh का कौन सा जिला है जो कि आलू के उत्पादन का क्षेत्र अधिकतम कवर करता है? A option Kinnaur, B option Shimla, C option Lahaul Spiti, D option Sirmaur. तो इसका सही आंसर है Lahaul Spiti. C is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, Himachal Pradesh mid Himalayan watershed development project जो है किस वर्ष लॉन्च किया गया था? ए ऑप्शन 2002, बी ऑप्शन 2003, सी ऑप्शन 2004, डी ऑप्शन 2005। तो सर्वप्रथम ये Himalayan watershed development project Himachal में लॉन्च किया गया था 16 सितंबर 2005 को। D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, शुरुआत में जब Himachal Pradesh का गठन किया गया तो उसके चार जिले इनमें से कौन से थे? A option Chamba Kangra Una Lahaul Spiti, B option Sirmaur Shimla Kinnaur and Solan, C option Chamba Mandi Sirmaur Mahasu, D option इनमें से कोई भी नहीं। तो 15 अप्रैल 1948 को जब हिमाचल का गठन किया गया तो हिमाचल के चार जिले थे, वो थे Chamba, Mandi, Sirmaur and Mahasu. So C is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, 25 जनवरी 1971 को हिमाचल को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया, तो ये भारतीय संघ का कौन सा राज्य बना था? ए ऑप्शन अठारहवां, बी ऑप्शन बीसवां, सी ऑप्शन बाईसवां, डी ऑप्शन चौबीसवां। तो इसका सही आंसर है अठारहवां राज्य बना था Himachal Pradesh. A is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, आलमपुर कस्बे की स्थापना किसने की थी और कब की थी? A option 1697 AD, B option 1705 AD, C option 1711 AD, D option 1723 AD. Alampur town की स्थापना की थी राजा आलमचंद ने और इसका वर्ष जो पूछा गया है उसका सही आंसर है ए ऑप्शन 1697 एडी में। A is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, Himachal Pradesh की कौन सी रियासत थी जिसपे लॉर्ड डलहौजी ने हड़प नीति के अंतर्गत कब्जा किया था? A option Bushahr, B option Suket, C option Baghat, D option Hindur. सही आंसर है Baghat. C is the correct answer. 1848 AD में ही इस रियासत पे इस नीति के अंतर्गत कब्जा किया गया।
अगला प्रश्न है आपके पास, गेटी थिएटर जो है शिमला में किस वर्ष खोला गया? A option 1867 AD, B option 1874 AD, C option 1882 AD, D option 1887 AD. तो इसका सही आंसर है 1887 AD. D is the correct answer. और इसमें सबसे पहला शो लगा था टाइम विल टेल। अगला प्रश्न है आपके पास, हिमाचल प्रदेश भाग ग यानी पार्ट सी स्टेट किस वर्ष बना? ए ऑप्शन 1948, बी ऑप्शन उन्नीस सौ उनचास, सी ऑप्शन 1950, डी ऑप्शन उन्नीस सौ इक्यावन। Part C state Himachal Pradesh को बनाने की घोषणा 1950 में हो गई थी, बट ये बना था 1951 में। D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी है? A option around 68 lakh, B option around 70 lakh, C option around 72 lakh, D option around 74 lakh. तो इसका सही आंसर है ए ऑप्शन अट्ठासठ लाख चौंसठ हज़ार छः सौ दो। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की जनसंख्या इतनी थी। A is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, इनमें से कौन सी हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील है? A option Govind Sagar, B option Maharana Pratap Sagar, C option Pandoh, D option Renuka. तो इसका सही आंसर है रेणुका लेक, जो हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील है। ये आपको मिलेगी सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में और इसका आकार जो है एक सोई हुई औरत की तरह है, लाइक अ स्लीपिंग वुमेन। अगला प्रश्न है आपके पास, लदारचा मेला जो है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? A option Kinnaur, B option Lahaul Spiti, C option Chamba, D option Kullu. तो लदारचा मेला मनाया जाता है वैसे काजा में, और काजा आता है आपका डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में। So B is the correct answer. ये अराउंड अगस्त मंथ में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है आपके पास, सुकेती जो कि एक सहायक नदी है हिमाचल प्रदेश की किस नदी की? A option Sutlej, B option Yamuna, C option Beas, D option Chenab. तो सुकेती जो है सहायक नदी है ब्यास नदी की। ये आपको मिलेगी मंडी टाउन में मर्ज होती है ये ब्यास नदी में। C is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, हिमाचल प्रदेश में कुल नेशनल पार्क्स कितने हैं? ए ऑप्शन दो, बी ऑप्शन तीन, सी ऑप्शन चार, डी ऑप्शन पाँच। सही आंसर है पाँच नेशनल पार्क है हिमाचल प्रदेश में।
अगला प्रश्न है आपके पास, हिमाचल प्रदेश के किस जिले की सबसे अधिक जनसंख्या है? A option Mandi, B option Hamirpur, C option Kangra, D option Shimla. तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिला की है। C is the correct answer. 2011 की जनगणना के अनुसार अराउंड 16 लाख जो है पॉपुलेशन है कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट की। अगला प्रश्न है आपके पास, झंडूता डेवलपमेंट ब्लॉक जो है हिमाचल प्रदेश के किस जिले के अंतर्गत आता है? A option Bilaspur, B option Solan, C option Una, D option Kullu. तो झंडूता विकासखंड आता है बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में। A is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, चंद्रकूप ताल लेक जो है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? A option Lahaul Spiti, B option Shimla, C option Kinnaur, D option Chamba. तो चंद्रकूप लेक मिलेगी आपको चंबा डिस्ट्रिक्ट में। D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कितना है कुल जनसंख्या का? A option 89.97%, B option 90.2%, C option 92.8%, D option 93.2%। तो कुल जनसंख्या का, ग्रामीण जनसंख्या का पॉपुलेशन है 89.9%। A is the correct answer. 10.03% जो है वो है अर्बन पॉपुलेशन। अगला प्रश्न है आपके पास, हिमाचल प्रदेश में कुल कितने नगर निगम हैं? ए ऑप्शन दो, बी ऑप्शन तीन, सी ऑप्शन चार, डी ऑप्शन पाँच। तो वर्तमान समय में हिमाचल प्रदेश में कुल म्युनिसिपल कॉरपोरेशंस हैं पाँच। D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, मारकंडा मेला जो है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? A option Una, B option Hamirpur, C option Bilaspur, D option Kangra. तो इसका सही आंसर है मारकंडा मेला मनाया जाता है सी बिलासपुर जुखाला के पास मारकंडा टेम्पल में। C is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, नरसिंह टिब्बा जो है हिमाचल प्रदेश के किस जिला में स्थित है? नरसिंह टिब्बा जो कि एक चोटी है। ए ऑप्शन चंबा में, बी ऑप्शन कुल्लू में, सी ऑप्शन मंडी में, डी ऑप्शन किन्नौर में। तो नरसिंह टिब्बा मिलेगा आपको किस जिला में? ये मिलेगा आपको कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में।
B is the correct answer. अगला क्वेश्चन है आपके पास, हिमाचल प्रदेश का राजकीय खेल कौन सा है? A option hockey, B option kabaddi, C option volleyball, D option cricket. इसका सही आंसर है volleyball. C is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की अनुसूचित जनजाति यानी एसटी पॉपुलेशन कितनी है? ए ऑप्शन अराउंड ढाई लाख, बी ऑप्शन अराउंड चार लाख, सी ऑप्शन अराउंड साढ़े चार लाख, डी ऑप्शन अराउंड साढ़े पाँच लाख। तो 2011 की जनगणना के अनुसार एसटी पॉपुलेशन है हिमाचल प्रदेश की तीन लाख बानवे हज़ार एक सौ छब्बीस। B is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, भोजरी फेस्टिवल जो है हिमाचल प्रदेश के किस जिला में मनाया जाता है? A option Bilaspur, B option Hamirpur, C option Chamba, D option Una. सही आंसर है इसको मनाया जाता है चंबा डिस्ट्रिक्ट में। C is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, गसोता मेला जो है हिमाचल प्रदेश के किस जिला में मनाया जाता है? A option Sirmaur, B option Solan, C option Shimla, D option इनमें से कोई भी नहीं। तो सही आंसर है इनमें से कोई भी नहीं। तो है कौन सा? तो गसोता मेला मनाया जाता है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में। लास्ट क्वेश्चन है आपके पास, बाणगंगा जो कि एक नदी है हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक? A option Sutlej, B option Beas, C option Ravi, D option Chenab. तो बाणगंगा जो है सहायक नदी है ब्यास नदी की। B is the correct answer. तो इस तरह से इस video lecture में हमने पार्ट नंबर फोर देखा हिमाचल प्रदेश के प्रीवियस फाइव इयर्स के PYQs का। ये आपके अपकमिंग सभी HP government exam के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। video lecture को लाइक करें, शेयर करें, अपने वैल्यूएबल कमेंट करें और आपके अपने YouTube channel the concept a path for success को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।